हेलो बच्चों, आज हम बात करेंगे JEE Main 2023 में लिमिट चैप्टर की, राइट। लिमिट चैप्टर में काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं, ठीक है, जिसमें डेफिनेट इंटीग्रेशन का भी रोल होता है। तो इसलिए जो भी क्वेश्चन डेफिनेट इंटीग्रेशन के थे जिसमें हम लिमिट ऑफ सम का यूज करते हैं, वो सारे डेफिनेट इंटीग्रेशन में हम देख सकते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है limit t tends to zero one to the power one by sine square t plus two to the power one upon sine square t plus and so on plus n to the power one upon sine square t. अब देखिए यहाँ पे one upon sine square t को हम ऐसे लिख सकते हैं कोसेक स्क्वायर टी, तो आ जाएगा limit t tends to zero, ये हो जाएगा one to the power cosec square t plus two to the power cosec square t and so on n to the power cosec square t to the whole power sine square t. अब समझेंगे इसको ना, अगर यहाँ पे टी जीरो को जा रहा है, ये तो इन्फिनिटी को जा रहा है, ये इन्फिनिटी को जा रहा है, ये इन्फिनिटी को जा रहा है, तो ये ओवरऑल नंबर इन्फिनिटी को जा रहा है, और ये अगर जीरो को जा रहा है तो साइन जीरो को जा रहा है, तो that means infinity के बाद जीरो वाला कॉन्सेप्ट हो गया, इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे ना इसके अंदर कि यहाँ पे हम देखेंगे अगर ये इन्फिनिटी को जा रहा है ना, तो हमने क्या किया, इसमें सबसे बड़ा नंबर, आपको पता है ना ये कॉन्सेप्ट हम जनरली अप्लाई करते हैं कि सबसे बड़े नंबर को कॉमन ले लेते हैं ताकि सारे नंबर फ्रैक्शन बन जाए। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर है एन, तो हमने क्या किया एन की power cosec square t common ले लिया, तो बाहर कितना जाएगा limit t tends to zero, अगर मैं n to the power cosec square t common ले लूंगा तो बाहर आ जाएगा एन ओनली। अब ऐसा क्यों, क्योंकि हम ले रहे हैं एन की power one upon sine square t बाहर, तो one upon sine square t बाहर लेंगे और ऊपर power sine square t cancel हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बचेगा one upon n power cosec square t plus two to the power n two by n to the power cosec square t and so on, और लास्ट में कितना जाएगा वन आ जाएगा, और उसकी पावर कितनी आ जाएगी साइन स्क्वायर टी आ जाएगी। अब समझ सकते हो आप लोग कि अगर यहाँ पे टी जीरो को जा रहा है तो ये सारा इन्फिनिटी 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 को जा रहा होगा। अब पावर इन्फिनिटी को जा रही है पर अंदर क्या है, अगर अंदर फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन की पावर इन्फिनिटी जीरो देता है, वन है तो वन की पावर इन्फिनिटी वन आता है, और अगर यहाँ पे वन से ग्रेटर है तो उसकी पावर इन्फिनिटी क्या आती है अपनी, वो यहाँ पे इन्फिनिटी आती है। तो यहाँ पे फ्रैक्शन है क्योंकि वन बाई एन फ्रैक्शन, ये भी फ्रैक्शन है, तो ये सारे क्या हो गए जीरो को चले जाएंगे, ये जीरो हो जाएगा, और लास्ट में कितना बचेगा वन बचेगा यहाँ पे, ठीक है। उसी पावर साइन स्क्वायर टी वो तो जीरो हो ही जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। यहाँ पे और साथ में क्या बचा एन बचा, तो आंसर कितना जाएगा एन आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो option will be fourth option is correct, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका आंसर।
ठीक है बेटा, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the value of limit n tends to infinity one plus two minus three plus four plus minus six plus three n minus two plus three n minus one minus का थ्री एन। ठीक है, अब यार एक और अपॉन में है रूट टू एन की power four plus four n plus three minus root n की power four plus five n plus four है ना। देखो समझने की बात यह है कि यहाँ पे जो भी नेगेटिव नंबर है ना सब थ्री के मल्टीपल है, दिख रहा है आपको, तो इसका मतलब थ्री का मल्टीपल अलग ले लो, है ना, और बाकी सब जो नंबर है लिख लेंगे। तो अब यहाँ पे जब हम थ्री के मल्टीपल को अलग कर देंगे तो सब जगह गैप बन जाएगा, यहाँ पे थ्री का गैप बन जाएगा, यहाँ पे सिक्स का गैप बन जाएगा। तो इस गैप को पूरा करने के लिए हमने ऐड कर दिया और सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो देखो क्या हो जाएगा ना, यहाँ पे जाएगा limit n tends to infinity, यह जाएगा one plus two plus three plus और ये अप टू थ्री एन तक। ठीक है, हमने यहाँ से लेके यहाँ तक सारे नंबर ले लिए। अब उसमें हमने क्या किया, तीन जोड़ दिया और तीन घटा दिया। तो ये पहले ऑलरेडी एक माइनस का तीन था, अगर घटाएंगे तो एक और माइनस का तीन आ जाएगा, तो हर जो तीन के मल्टीपल है सब डबल हो जाएंगे। तो इनको लिख लेंगे three plus six plus and so on up to three n तक अपॉन में, है ना। इसको अभी एज इट इज रहने देते हैं। ठीक है, अब हमें पता है कि यार इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करने वाले हैं ना। अब अभी ये इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी की डिटरमिनेंट फॉर्म है ना बेटा। ठीक है, अब देखो वन से लेकर थ्री एन तक का सम हम जानते हैं कि क्या हो जाएगा, three n into three n plus one by two minus, इसमें से थ्री कॉमन ले लोगे तो बाहर कितना जाएगा सिक्स, और ये आ जाएगा one plus two plus up to n तक, तो आ जाएगा n into n plus one by two. ठीक है, और limit n tends to infinity, इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे रेशनलाइज कर लेंगे ना। तो यहाँ पे आ जाएगा टू एन की पावर फोर प्लस का फोर एन माइनस प्लस का थ्री माइनस का एन की power four plus five n plus four, और ऊपर यही जो चीज़ है ना ये प्लस में चली जाएगी, है ना, टू एन की power four plus four n plus three. ठीक है, और यहाँ पे आ, <clears throat> एक काम और कर सकते हैं, हमें रेशनलाइज करने की जरूरत ही नहीं फिलहाल तो। क्यों नहीं है जरूरत, क्योंकि हम रूट में से भी तो एन को बाहर ले सकते हैं ना, क्योंकि यहाँ पे एन जो है ना इन्फिनिटी को जा रहा है, तो हमें रेशनलाइज करने की अभी जरूरत फिलहाल नहीं पड़ने वाली। ठीक है, हम डायरेक्टली क्या कर देंगे, एन कॉमन ले लेंगे, उससे भी फायदा हो जाएगा। तो अभी तो इसको एज इट इज रहने देते हैं, टू एन की पावर फोर प्लस का फोर एन प्लस का थ्री, यहाँ पे आ जाएगा माइनस का एन की पावर फोर प्लस का फाइव एन प्लस का फोर। अब यार एक समझदारी करेंगे हम, है ना। अभी जस्ट हमने बात करी थी कि अगर एन इन्फिनिटी को जाता है तो वन अपॉन एन जीरो को जाता है, तो हम क्या करेंगे ना, सब में से एन कॉमन ले लेंगे, है ना। तो यहाँ से एन बाहर लेंगे, यहाँ से भी एन बाहर लेंगे तो बाहर आ जाएगा एन स्क्वायर, इसमें से भी एन स्क्वायर ही बाहर आएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, थ्री बचेगा, थ्री प्लस का वन बाई एन बचेगा और बाई टू। यहाँ पे भी अगर हमने एन बाहर ले लिया तो यहाँ पे बचेगा माइनस का सिक्स और यहाँ पे बचेगा one plus one by n by two.
अब यहाँ पे हम रूट में से एन की पावर फोर बाहर ले लेंगे तो अंदर क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा एन स्क्वायर, अंदर आ जाएगा root two plus four upon n cube plus three upon n की पावर फोर माइनस, इसमें क्या बचेगा, root under one plus five upon n cube plus four upon n की पावर फोर। देखो समझदारी दिखाते हुए हम यहाँ पे सबको वन अपॉन एन को जीरो मान लेते हैं ना। अगर एन इन्फिनिटी को जाएगा, देखो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर तो कैंसिल हो गया, ये जीरो हो गया आपका, ये भी जीरो हो गया आपका, ये पूरा टर्म जीरो, ये पूरा टर्म जीरो। अच्छा पूरे टर्म मतलब ये ये दोनों टर्म, ये दोनों टर्म की बात हो रही है ना, तो क्या क्या बचा उसको यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है ना। ये बचा three into three by two, nine by two, ठीक है, माइनस ये जो ये बचा अपना सिक्स बाई टू। अच्छा अपॉन में क्या क्या बचा, यहाँ पे बचा टू रूट का, है ना, माइनस यहाँ पे क्या बचा, रूट का वन बचा है ना, जो कि वन हो जाएगा। नाइन बाई टू माइनस का सिक्स बाई टू कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू, तो आ जाएगा three by two root two minus का वन, इसको रूट टू प्लस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा three by two root two plus one, और ये हो जाएगा वन, है ना, root two plus one into root two minus one की वैल्यू वन होती है, राइट। तो ये हमारा आंसर आएगा फाइनली। तो ऑप्शन चेक करें तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाना चाहिए है ना, ठीक है, चेक कर लेते हैं बेटा, सेकंड इज करेक्ट ऑप्शन, ठीक है बेटा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, लेट x बराबर two be a roots of the equation x square plus p x plus q equal to zero and f of x is equal to one minus cos x square minus का four p x plus q square plus eight q plus sixteen upon x minus two p to the power four where x is not equal to two p, zero where x is equal to two p, ठीक है। Then limit x tending to two p plus f of x, अच्छा greatest integer f of x where this denotes the greatest integer function is, है ना। तो चलिए भाई बात कर लेते हैं इसकी फटाफट से। अब देखो यार टू इसका रूट है यार, है ना, टू इसका रूट है, इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करेंगे, सोल्व कर लेंगे तो four plus two p plus q बराबर क्या है, जीरो के बराबर है ना, अगर टू इसका रूट है तो, है ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, ये लिखा हुआ है, आ, अगर हमें देखो x tends to two p plus की बात करें ना, ये एग्जैक्ट टू पी नहीं है, टू पी प्लस है तो इसका मतलब ये टू पी के बराबर तो नहीं है, two p plus two p के बराबर थोड़ी ना होता है ना। तो ये आ जाएगा limit x tending to two p plus function ये वाला आ जाएगा ऊपर वाला वन माइनस का कोस एक्स स्क्वायर माइनस का फोर पी एक्स plus q square plus eight q plus का सिक्सटीन। अब देखो q square plus eight q plus sixteen को हम क्या लिख सकते हैं यार, है ना। अगर ध्यान से देखोगे तो ये q प्लस फोर का होल स्क्वायर है ना, q प्लस फोर का होल स्क्वायर है, अपॉन में x minus two p to the power four. अब देखो q प्लस फोर कितना है यहाँ से, q प्लस फोर है माइनस का टू पी के बराबर, तो यहाँ पे हम रख सकते हैं ना इसकी जगह माइनस का टू पी है ना। और आपको पता है अगर x टू पी प्लस को जा रहा है तो x को हम लिख सकते हैं टू पी प्लस एच, और h की जगह लिख सकते हैं लिमिट हो जाएगा h टेंडिंग टू जीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा limit h tending to zero, ये हो जाएगा वन माइनस का, जहाँ जहाँ पे भी आपको x दिखेगा ना वहाँ पे हम टू पी प्लस एच लिखने वाले हैं, तो टू पी प्लस एच का होल स्क्वायर, ठीक है, टू पी प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस का फोर पी एक्स माइनस का फोर पी एक्स की जगह लिख देंगे हम वापस से टू पी प्लस एच और प्लस का, यहाँ पे हम देखो वहां से हमने टू पी रख दिया यहाँ पे, तो आ जाएगा फोर पी स्क्वायर अपॉन में यहाँ पे भी एक्स के लिए टू पी प्लस एच रख देंगे तो आ जाएगा एच की पावर फोर, ठीक है। सोल्व कर लेते हैं इसको, तो limit h tending to zero, यहाँ पे देखो क्या क्या बनेगा, कैसे कैसे बनेगा, सोल्व करेंगे तो देखो यार यहाँ पे यहाँ से आएगा फोर पी स्क्वायर है ना, यहाँ से बनेगा फोर पी स्क्वायर प्लस का एच स्क्वायर प्लस का फोर पी एच, ठीक है। यहाँ से बनेगा माइनस का एट पी स्क्वायर माइनस का फोर पी एच और यहाँ पे बनेगा प्लस का फोर पी स्क्वायर और अपॉन में एच की पावर फोर है। जो जो कैंसिल हो रहा है सबको कैंसिल कर देते हैं बेटा, है ना। देखो यहाँ से फोर पी स्क्वायर प्लस का फोर पी स्क्वायर मिला के एट पी स्क्वायर को कैंसिल कर देगा, और यहाँ पे फोर पी से माइनस का फोर पी एच कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या आपका, यहाँ पे बचेगा limit h tending to zero, यहाँ पे बचेगा वन माइनस का कोस एच स्क्वायर अपॉन में एच की पावर फोर बचेगा, ठीक है बेटा। अब आप समझ सकते हो यहाँ पे कि ये अगर इसको गौर करके देखो ना तो आपको दिखेगा वन माइनस का cos x upon x square, one minus का cos x upon x square की जो वैल्यू होती है ना वो वन बाई टू होती है बेटा, ठीक है भाई। अगर एच जीरो को जा रहा है तो ये एच स्क्वायर और ये एच स्क्वायर का स्क्वायर है, ऐसे समझो आप, है ना। तो आपको पता है ना one minus cos zero upon zero को जा रहा है, राइट, तो वो वन बाई टू होता है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाई टू आ जाएगी। किसी को लगता है नहीं इसको और अच्छे सोल्व करना है तो आप इसको यहाँ पे पार्शियल फ्रैक्शन लगा सकते हो, या फिर आप यहाँ पे सॉरी एलोपिटल लगा सकते हो। और यहाँ पे आप एक काम ये कर सकते हो कि वन माइनस कोस थीटा को हम two sine square theta by two करके भी सोल्व कर सकते हैं, वहाँ से भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो वन बाई टू का हम ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे यहाँ पर तो आंसर कितना आएगा, जीरो आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट है ना, ठीक है बेटा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, limit x tending to infinity root three x plus one plus root three x minus one to the power six plus root three x plus one minus root three x minus one to the power six upon x plus root x square minus one to the power six plus x minus root x square minus one to the whole power six और इंटू में एक्स क्यूब है ना। देखिए बेटा, इसको करने के लिए आप ये सोचोगे कि बाइनोमियल लगा के भी इसको सोल्व कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। आपको दिख रहा होगा ऐसे बहुत सारे बाइनोमियल हमने सोल्व किए, राइट। बाइनोमियल एक तरीका है, पर उससे क्या होगा, थोड़ा सा लेंदी हो जाए, थोड़ा सा लेंदी मतलब आप कर सकते हो बाइनोमियल से, उससे भी आंसर आ जाएगा, पर उससे भी सस्ता क्या तरीका हो सकता है वो समझते हैं ना। उससे सस्ता तरीका होता है कि आप x ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन ले लो, क्योंकि जितने वन बाई एक्स दिखेंगे ना आपको सारे जीरो चले जाते हैं ना। तो बस यही कहानी हम यहाँ पे दोहरानी है ना। देखो यहाँ से अगर x बाहर लोगे तो रूट एक्स आएगा, इसमें से भी आ जाएगा ना x बाहर, तो ओवरऑल रूट एक्स बाहर आएगा, तो यहाँ पे क्या है सिक्स है पावर। तो आप समझ गए ना स्टार्टिंग कैसे कर रहे हैं अपन, है ना। तो अपन यहाँ से रूट एक्स बाहर लेंगे और इसमें से भी रूट एक्स बाहर लेंगे, तो बाहर कितना आ जाएगा, एक्स क्यूब आ जाएगा, और अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा three plus one by x, और यहाँ पे बचेगा plus three minus one by x, ठीक है, प्लस यहाँ पे बचेगा three plus one by x, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस का थ्री माइनस का वन बाई एक्स, ठीक है। अब एक्स क्यूब बाहर ले लिया ना, अभी भी एक और एक्स क्यूब साथ में है, तो यहाँ पे उसको भी मल्टीप्लाई कर देते हैं इनटू में एक्स क्यूब, ये तो आपका पूरा बाहर आ गया ना। अपॉन में यहाँ पे देखो, अपॉन में क्या है, यहाँ से भी हम क्या करेंगे, एक्स से ज़्यादा से ज़्यादा बाहर लेंगे तो एक्स पूरा ही बाहर आ जाएगा ना इसमें से, तो ठीक है ना। तो बाहर कितना आएगा, अगर एक्स आप बाहर लोगे तो ये पावर सिक्स की वजह से बाहर कितना आएगा, एक्स के पावर सिक्स आएगा भाई ना। अंदर क्या बचेगा, देखो ये तो एक्स बाहर चला ही गया वन, और इसमें से भी एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे क्योंकि बाहर रूट है, है ना, तो उसकी वजह से कितना आएगा, एक्स ही बाहर आएगा, है ना। तो आपको एक्स कॉमन लेना है, तो ऐसे आप लिखोगे ना one plus root x square minus one by x आएगा, तो वो एक्स अंदर जाएगा तो रूट में एक्स स्क्वायर की तरह जाएगा, राइट। तो यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस का one by x square. Similarly यहाँ पे भी ये गेम खेलेंगे अपन, प्लस यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस वन माइनस का वन बाई एक्स स्क्वायर, और इसमें पावर कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। चलिए भाई बहुत बढ़िया है ना। इसी के साथ अब आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे। देखो यार ये तो कैंसिल हो गया ना आपका, ये तो कैंसिल हो गया आपका। अब x अगर इन्फिनिटी को जा रहा है तो समझेंगे बेटा, ये देखो ये आपका जीरो हो गया, ये भी आपका जीरो हो गया, ये भी आपका जीरो हो गया और ये भी आपका जीरो हो गया। तो बचा क्या क्या बता देता हूँ। यहाँ से root three plus root three, two root three बचा। अच्छा इसकी पावर सिक्स भी तो है, है ना, तो ये पावर सिक्स भी बची है ना। यहाँ पे देखो रूट थ्री माइनस का रूट थ्री तो जीरो जाएगा अपॉन में। यहाँ पे देखो वन प्लस वन है ना, तो one plus one two, two की पावर सिक्स है ना, और यहाँ पे वन माइनस वन जीरो जाएगा। अब समझ में आ गया आपको, है ना। अब देखो टू से टू की पावर सिक्स तो कैंसिल हो गया, तो आ जाएगा रूट थ्री की पावर सिक्स, जो कि हो जाएगा थ्री की पावर थ्री, तो आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन। कितना आंसर आएगा? ट्वेंटी सेवन आएगा। आ, इसको करेक्ट कर लेंगे, आंसर विल बी फोर आएगा इसका ना, ट्वेंटी सेवन। ठीक है, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, limit n tends to infinity two की power one by two minus two की power one by three into two की power one by two minus two की power one by five into two की power one by two minus two की पावर वन बाई सेवन आएगा। और ऐसे करते करते हम पहुंच गए टू की power one by two minus two की power one by two n plus one तक। ठीक है, अब देखिए बेटा इसके अंदर अगर हम बात करें ना, तो अगर एन इन्फिनिटी को जा रहा है तो आप समझो ये बात है ना, ये जो नंबर है ना ये रूट टू और टू की पावर वन बाई थ्री, अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो ये लेस देन वन ही आएगा ना, ये लेस देन वन है, ये और लेसर देन वन आएगा है ना, ये बढ़ता जाएगा और ये बहुत छोटा नंबर हो जाएगा ना, ऐसे बोल सकते हैं लेसर लेसर देन वन आएगा। तो ऐसे बोल सकते हैं कि ये जीरो की तरफ जा रहा है। अगर कहानी कैच हो जाती है तो हम डायरेक्ट टिक कर देंगे आंसर जीरो, और अगर कहानी ऐसे कैच नहीं हो पा रही है तो कहानी को थोड़ा सा और सिंपल कर देते हैं। हम इसके अंदर लगाएंगे सैंडविच थ्योरम। सैंडविच थ्योरम के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, दो फंक्शन मान लेते हैं जो इसके ऊपर और एक इसके नीचे है, है ना, जो कि बिल्कुल ऐसा दबा कर सैंडविच की तरह बिल्कुल आपने मसाले की तरह इसको भर रखा है उसके बीच में बीच, है ना, जो इससे छोटा होगा और जस्ट इससे बड़ा होगा, पर इसके जो ग्राफ होंगे ना किसी point n tends to infinity पर टच करेंगे, राइट, उसकी बात कर लेते हैं। तो भाई देखो आपको पता है ना, ये जो लिमिट है इसको हमने मान लिया एल है ना, ये एल है, अपने को एल निकालना है। तो एल जो होगा ना वो यहाँ पे, यहाँ पे बराबर और सॉरी लेस देन और इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू होगा। अब देखिए इसमें छोटा फंक्शन कौन सा है, ये वाला है। अगर आप इसको बार बार लिख दोगे ना तो ऑब्वियस बात है कि ये जो नंबर है ना उससे तो बड़ा ही है, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि ये टू की power one by two minus two की पावर वन बाई थ्री से तो बड़ा है, है ना, ठीक है। टू की power one by two minus two की power sorry two n plus one से छोटा वाला फंक्शन कौन है, टू एन प्लस वन वाला है ना।
सॉरी यहाँ पे आ, छोटा वाला कौन है, वन बाई टू है ना, वन बाई थ्री है तो वन बाई थ्री आएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला अगर हम फंक्शन की बात करें तो अगला फंक्शन कौन है ग्रेटर, यहाँ पे टू की power one by two minus one two की power one by two n plus one है, राइट। तो उसको यहाँ पे ले लेंगे हम, है ना, उसको ले लेंगे यहाँ पे। अब देखिए उसको रख देंगे यहाँ पर सैंडविच में, तो ये हो जाएगा टू की power one by two minus two की power one by two n plus one, ठीक है। और इसकी पावर अगर इसको मैं भी मैं लिखता हूँ तो कितनी टर्म है, थ्री से लेकर टू एन प्लस वन तक एन टर्म्स है, तो ये पावर एन हो जाएगी। सेम नंबर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो पावर एन आ जाएगी, ठीक है। ये इन दोनों के बीच में होगा। अब इनकी लिमिट भी जो होगी ना वो बीच में होगी ना इसके, है ना। तो यहाँ पे limit n tends to infinity और limit n tends to infinity यहाँ पे इनके बीच में होगा भाई, है ना। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो नंबर है ना ये फ्रैक्शन है, वन से छोटा है, और वन से छोटे की पावर इन्फिनिटी होगा तो आंसर कितना आएगा, जीरो। इसकी बात कर लेते हैं ना। अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये भी क्या है, फ्रैक्शन है, और फ्रैक्शन की पावर इन्फिनिटी ये भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये जीरो और जीरो के बीच में ही है ना, तो जीरो और जीरो के बीच में कौन होता है, जीरो होता है, इसलिए यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आप इसको क्या कर सकते हो ना, सैंडविच से भी कर सकते हो, ठीक है। I hope ये क्लियर हो गया होगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर limit x tending to zero one minus cos square three x upon cos cube four x into में sine cube four x upon l n two x plus one to the whole power five is equal to, ठीक है। ये गिवन uh, मतलब ये हमसे पूछा गया है किसके बराबर होगा। चलिए तो भाई हम इसके अंदर क्या करेंगे, सजाएंगे इसको, सजावट मेथड यूज करेंगे, सजावट। तो सजावट मेथड के हिसाब से हम क्या करते थे, इसको सजाते थे। सजाते कैसे समझे समझते हैं यहाँ पर, है ना। देखो हमें ये पता है कि limit x tending to zero one minus का cos square x upon x square ये बराबर होता है। अच्छा देखो यहाँ पे कहानी समझेंगे, वन माइनस का cos x upon x square होता है वन बाई टू के बराबर। ये कुछ लिख देता हूँ मैं, स्टैंडर्ड लिमिट जो आपने पढ़ी है ना, हम सब जानते हैं। अगला है limit x tending to zero sine x upon x ये बराबर होता है वन के, ठीक है। अगला है यहाँ पे साइन क्यूब फोर एक्स, ये हो गया, हो ही गया ना। अगला है limit x tending to zero l n one plus x upon में एक्स, ये बराबर होता है log one plus x upon में एक्स बराबर होता है यहाँ पर Log one plus x upon में एक्स बराबर होता है वन के। तो ये हम यहाँ पर यूज करने वाले भाई, है ना, इनका यूज करेंगे यहाँ पर स्टैंडर्ड लिमिट का। तो पहले हम देखो इसको ध्यान से देखें तो वन माइनस का कोस स्क्वायर थ्री एक्स, अच्छा यहाँ पे वन माइनस का कोस एक्स अपॉन स्क्वायर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्यों? क्योंकि ये वन माइनस का कोस स्क्वायर दे रखा है, तो इसकी तो हमें जरूरत पड़ने वाली नहीं है भाई, है ना, इसकी जरूरत हमें पड़ने वाली नहीं है, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं बेटा, यहाँ पे limit x tending to zero, one minus का कोस स्क्वायर को लिख लेंगे हम sine square, sine square three x. अब देखिए यार भाई, है ना, यहाँ पे limit x tending to zero sine square x upon x square भी वन ही होगा। अरे भाई आप ये दो फंक्शन को बार बार मल्टीप्लाई कर दोगे तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है यार, है ना। तो अगर यहाँ पे मैंने कल टी लिख दिया और यहाँ पे टी लिख दिया, यहाँ पे टी लिख दिया, कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे एक्स, एक्स लिख दिया, यहाँ पे टू एक्स लिख दिया, टू एक्स लिख दिया, तो कोई, कोई फर्क पड़ेगा? तो नहीं पड़ेगा, राइट। तो साइन स्क्वायर थ्री एक्स है, तो हमने क्या किया, इसको थ्री एक्स का स्क्वायर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया इसको सोल्व करने के लिए यार, है ना, ठीक है, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। अब आ, आ रही बात समझ में। अब देखो लिमिट एक्स टेंडिंग जीरो, ये तो कोई इंडिटरमिनेट फॉर्म है ही नहीं भाई, ये तो कहानी सिंपल है कि अगर जीरो को जाएगा तो कोस वन को जाएगा, तो ये तो खत्म हो गया ना। अब उधर बचेगा साइन क्यूब, तो साइन क्यूब है ना फोर एक्स है। अब देखो साइन क्यूब है तो अभी जस्ट बताया ना मैंने आपको, यहाँ पे भी आपको फोर एक्स का क्यूब भी चाहिए, तो अगर आपने फोर एक्स का क्यूब मल्टीप्लाई किया तो अपन डिवाइड भी कर देंगे, ऐसी कहानी करेंगे ना, ठीक है। अगला है log one plus two x है ना, ध्यान देना, log one plus two x की होल पावर फाइव है। अब आप समझो है ना, यहाँ पे वन प्लस टू एक्स है तो आपको टू एक्स से मल्टीप्लाई और टू एक्स से डिवाइड भी करना रहेगा, है ना, तो यहाँ पे टू एक्स की पावर फाइव आ जाएगा। आ रही बात समझ में? बस यही कहानी को हम दोहरा देंगे यार, है ना। अब देखो यार ये तो वन हो गया ना आपका, ये भी वन हो गया और ये भी वन हो गया, बचा क्या क्या, थ्री एक्स स्क्वायर इंटू में, अच्छा थ्री एक्स का स्क्वायर है ना, तो वो कितना हो जाएगा नाइन है ना, नाइन एक्स स्क्वायर इंटू में sixty four x cube upon में टू की power five, thirty two x की पावर फाइव है ना, limit x tending to zero. Solve करेंगे, ये कट गया आपका, कुछ बचा क्या नहीं बचा एक्स वाला, तो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कट कट जाएगा ना टू टाइम्स, तो नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन इसका आंसर हो जाएगा। क्या बोलते हो यार, बढ़िया, एकदम सिंपल क्वेश्चन था, है ना। तो इसके अंदर भाई सजावट, सजावट मेथड का बड़ा रोल है ना, सजाना आपको आना चाहिए भाई, और सजाते कैसे हैं ये रही आपके सामने है ना कहानी, ठीक है। चलिए इसके साथ आगे बढ़ते हैं यार, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आंसर इसका थ्री है ना, एटीन।
अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट वन दे रखा है, limit n n tends to infinity one by n square two plus four plus six plus and up to two n is equal to one. Statement two है limit n tends to infinity one by n की पावर सिक्सटीन वन वन की पावर फिफ्टीन टू की पावर फिफ्टीन थ्री की power fifteen and up to n की power fifteen is equal to one by sixteen. ठीक है, तो दोनों लिमिट को सोल्व करेंगे, चेक करेंगे कौन सा करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है, दोनों फॉल्स है, दो एक करेक्ट और एक गलत, ठीक है ना, देख लेंगे भाई ना। तो देखो यार टू प्लस फोर प्लस ये सब इवन नंबर है ना, कॉमन ले लो टू, तो limit n tends to infinity है ना, टू कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा one plus two plus three plus and up to n है ना, अपॉन में आ जाएगा एन स्क्वायर। सोल्व कर लेते हैं इसके लिमिट को, है ना। देखो ये क्या आपको लिखा हुआ है, n into n plus one by two, तो two n into n plus one by two करेंगे और एन स्क्वायर करेंगे, लिमिट आपकी एन टेंस टू इन्फिनिटी है, ये कट जाएगा, एन कॉमन ले लेंगे यहाँ से भी तो एन स्क्वायर बाहर आ जाएगा ना, कट जाएगा आपका ना, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट जाएगा। देखो एन स्क्वायर बाहर आएगा तो अंदर क्या बचेगा, ये एन तो बाहर आएगा, अंदर बचेगा one plus one by n और यहाँ पे एन स्क्वायर ऑलरेडी है, ये कैंसिल हो जाएगा। अगर एन इन्फिनिटी को जाएगा तो आंसर कितना आएगा, वन आएगा। तो देखो वन बिल्कुल करेक्ट है, स्टेटमेंट वन तो करेक्ट है भाई, वन के बराबर ही दे रखा है, ठीक है, करेक्ट है। अगला स्टेटमेंट देखते हैं, स्टेटमेंट टू क्या है, limit n tends to infinity. हम क्या करेंगे ना, इसको एन के पावर सिक्सटीन जो है ना, इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लेते हैं, एन इंटू एन के पावर फिफ्टीन और जो एन के पावर फिफ्टीन है सबको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तो वन अपॉन एन अंदर रह जाएगा और एन के पावर फिफ्टीन को अंदर करेंगे मल्टीप्लाई तो ऐसे आ जाएगा, है ना, ठीक है। चलिए अब देखो यार, ए, ए, इसको अगर ध्यान से देखें तो limit n tends to infinity, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, वन बाई एन, ठीक है, और इसको लिख सकते हैं समेशन ऑफ, ये देखो ऐसे लिखा हुआ है ना, आर बाई एन की पावर फिफ्टीन, और आर की जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ तक है, वन से लेकर एन तक है, ठीक है। तो ये लिमिट ऑफ सम का हो जाएगा क्वेश्चन, इंटीग्रेशन से हो जाएगा ये तो, है ना, integration r equal to one by n, one by n अगर हम करते हैं यहाँ पर, तो आर की अगर वैल्यू वन बाई एन रखते हैं तो अगर एन इन्फिनिटी को जा रहा है तो कहाँ जाएगा, जीरो को जाएगा, और एन रखते हैं तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, ठीक है। और ये वन बाई एन आपका डी एक्स हो जाता है, आर बाई एन की जगह पे आपको एक्स की पावर फिफ्टीन हो जाता है ना, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, एक्स की पावर सिक्सटीन अपॉन में सिक्सटीन, लिमिट है आपकी जीरो से वन, और वन रखेंगे तो वन बाई सिक्सटीन, जीरो रखेंगे तो जीरो जाएगा, तो आंसर कितना आएगा, वन बाई सिक्सटीन आएगा। बिल्कुल करेक्ट है, स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है ना, तो दोनों करेक्ट वाला तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका, both S one and S two are true, ठीक है। देख लेते हैं, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर, है ना।
चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है if limit x tending to zero e की power a x minus cos b x minus c x into e की power minus c x upon two one minus cos two x is equal to seventeen then five a square plus b square is equal to, है ना, ये लिखा हुआ है। पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर, अगर देखो x जीरो को जाएगा तो ये किसको जाएगा, वन को जाएगा, और ये किसको जाएगा, ये भी वन को जा रहा है, तो इसका मतलब ये जीरो हो गया ना, और ये तो जीरो को जा रहा है, और जीरो बाई जीरो की फॉर्म दे रखी है आपको, तो ये तो इंडिटरमिनेट फॉर्म पक्का है भाई ना। अब इसको सोल्व करने के लिए हमने यहाँ पे एक्सपेंशन यूज किया भाई ना। देखो ध्यान रखना, कभी भी ऐसे अननोन कांस्टेंट वगैरह यूज देखना हो ना तो आप एलोपिटल डायरेक्ट मत लगाओ, है ना। एलोपिटल में कई बार क्या होता है कि अननोन कांस्टेंट गायब हो जा रहा है डिफरेंशिएशन की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम, अ, एल, अ, एक्सपेंशन लगाएंगे, ई की पावर एक्स का हो जाता है one plus a x plus a x square by two factorial and so on, ज़्यादा तीन टर्म तक बहुत है ना। माइनस कोस बी एक्स का करेंगे तो आ जाएगा, अ, वन, ठीक है, इवन होता है ना, तो इसमें इवन नंबर होते हैं, कोस क्या इवन फंक्शन है तो इवन इवन खेलते हैं अपन, है ना। तो वन माइनस, बी एक्स का whole square by two factorial plus, अ, यहाँ पे आ जाएगा बी एक्स की power four by four factorial, पर इतना तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी, स्क्वायर तक काम हो जाएगा आपका ना, ठीक है। माइनस का सी एक्स इंटू ई की पावर माइनस सी एक्स है ना, तो minus c x by two को तो एज इट इज रख देंगे, और ई की पावर माइनस सी एक्स का करेंगे तो आ जाएगा, अ, वन माइनस का सी एक्स प्लस का c x, uh, square upon two factorial and so on, है ना। ये हमने ई की पावर माइनस सी एक्स का लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो one minus cos two x का एक्सपेंशन करने की जरूरत नहीं है आपको, उसको तो ऐसे देख सकते हो, वन माइनस का टू कोस टू एक्स और इसको एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, ठीक है। अब काम बन जाएगा आपका ना। अब देखो यार ये तो आपका हो गया टू, क्योंकि one minus cos two x, upon x square limit x tending to zero, वो तो वन, अ, टू हो जाता है, है ना, तो ये तो टू हो गया ना। तो इसीलिए देखो यहाँ पे आपको एक्स स्क्वायर तक ही तो लेके जाना है पिक्चर को, ठीक है। चलिए भाई बात कर लेते हैं। देखो वन से वन तो चला गया आपका, है ना। पहले हम एक्स का कोफिशिएंट देख लेते हैं, तो limit x tending to zero, x का कोफिशिएंट क्या क्या जाएगा भाई, यहाँ से आ जाएगा ए, ठीक है, यहाँ से आ जाएगा माइनस का सी बाई टू, ये एक्स का कोफिशिएंट आ गया है ना। अगला आप देखोगे ये, अ, अगला आप देखोगे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ना, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या क्या आएगा भाई, यहाँ से आएगा ए स्क्वायर बाई टू, यहाँ से आएगा b square by two plus का, और यहाँ से आएगा प्लस का सी स्क्वायर बाई टू। बस आपको एक्स स्क्वायर तक ही तो लेके जानी, इसके बाद कुछ भी होना वो सारा जीरो जाएगा, क्योंकि आपका अपॉन में एक्स स्क्वायर है। आपको पता है ना कि हम यहाँ पर एक्स स्क्वायर सेम डिग्री तक लेकर जाते हैं, अगर लिमिट एक्स टेंडिंग टू जीरो होते हैं ना, तो एक्स स्क्वायर तक है ना, पिक्चर यहाँ तक ही रहेगी ना। अब यहाँ पे देखो एक्स का जो यहाँ पे एक्स है, अगर ये यहाँ पे ये जीरो नहीं होता है और एक्स होता है उस केस में, ये जो अगर इस इसकी बात करें तो ये आपका इन्फिनिटी को जा रहा होगा, तो उस केस में यहाँ पे ये जो टर्म है आपकी जीरो होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है ना एक्स स्क्वायर वाले जीरो के केस में, जीरो के केस में अगर हम बात करते हैं ना सेम डिग्री का आंसर होता है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर तक ही आपको आंसर मिलेगा ना, x square upon square से ही आंसर मिलेगा। एक्स क्यूब वाले पीछे वाले जीरो जाएंगे और इससे अगर छोटे आ जाएगा तो उस केस में फिर छोटे वाली से मिलेगा आपको आंसर। तो इसका मतलब ये आंसर दे रहा है सेवनटीन आ रहा है, तो पक्का है कि ये तो आपका जीरो रहा होगा अगर इंडिटरमिनेट फॉर्म नहीं बन रही है ना बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो ए माइनस का सी बाई टू को जीरो होना ही पड़ेगा भाई ना, तो ए बराबर आ गया सी बाई टू, और यहाँ से हम बोल सकते हैं सी बराबर आ गया टू ए, ठीक है। अब अब क्या होगा ना, ये तो आपका जीरो हो गया, अब बचा क्या एक्स स्क्वायर, ये तो कट जाएगा ना। अब आपका आंसर क्या आना चाहिए, आपका आंसर आना चाहिए ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर अपॉन में two is equal to seventeen, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया आपको। तो ये इधर जाएगा तो थर्टी फोर हो जाएगा, तो ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, अब देखो सी स्क्वायर की जगह हम रख देंगे टू ए, तो टू ए का स्क्वायर कितना जाएगा, फोर ए स्क्वायर बराबर थर्टी फोर, और यहाँ से आ जाएगा बी स्क्वायर प्लस का फाइव ए स्क्वायर बराबर थर्टी फोर, ठीक है। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं भाई, अच्छा यहाँ पे भी तो टू था ना, यहाँ पे भी टू आएगा ना। अच्छा वन माइनस का cos x upon cos two x upon x square, ये कितना आएगा, टू एक्स स्क्वायर आएगा, <coughs> सॉरी, तो एक टू और है ना अभी तो, तो यहाँ पे टू एक और आ जाएगा, सिक्सटी एट आएगा आंसर में आ रहा है ना, सिक्सटी एट आएगा, तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यार, है ना। चेक कर लेते हैं, तीसरा वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, alpha is greater than beta is greater than zero, are the roots of the equation x square plus b x plus one equal to zero and limit x tending to one one by alpha है ना, one minus cos x square plus b x plus a upon one minus alpha x का होल स्क्वायर का whole power one by two, one by k into one by b minus one by alpha, ठीक है। चलिए भाई बात कर लेते हैं इसकी भी।
देखिए अब यहाँ पे अल्फा और बीटा इसके रूट्स है, है ना, इसके रूट है भाई, है ना। आ, ये लिखा हुआ है ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो, इसके रूट से आपके अल्फा और बीटा, तो इसको हम लिख सकते हैं ए इंटू एक्स माइनस का अल्फा एक्स माइनस का बीटा, और ये है A x square plus B x plus one, है ना। अब यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम बात करें कि जैसे कि यहाँ पे A x square plus B x plus one equal to zero, अगर इसके रूट्स अल्फा और बीटा है तो उस केस में वन बाई अल्फा और वन बाई बीटा किसके रूट्स हो जाएंगे, आपको पता है ना, ये चीज़ अपन समझते हैं थ्योरी ऑफ इक्वेशन के अंदर, तो वो हो जाएंगे x square plus B x plus a के। उसमें हम क्या करते हैं ना, एक्स को वन बाई एक्स से रिप्लेस कर देते हैं, तो ये यहाँ पे x square plus B x plus a के जो रूट हो जाएंगे वो आ जाएंगे वन बाई अल्फा और वन बाई बीटा। तो इसको हम लिख सकते हैं ना, इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस का वन बाई अल्फा और एक्स माइनस का वन बाई बीटा। इसको हम लिख सकते हैं एक्स माइनस का वन बाई अल्फा और एक्स माइनस का वन बाई बीटा। तो यहाँ पे हम देखिए लिमिट हमारा है x tending to one by alpha. अब देखो वन माइनस का cos x square plus b x plus a ना, अगर हम इसको लिखना चाहें, देखो इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस का, है ना, कोस, हम इसको लिख सकते हैं एक्स माइनस का वन बाई अल्फा और एक्स माइनस का वन बाई बीटा, और अपॉन में है, अपॉन में अगर हम अल्फा कॉमन ले लें तो टू अल्फा स्क्वायर बाहर आ जाएगा और ये आ जाएगा एक्स माइनस का वन बाई अल्फा का होल स्क्वायर, ठीक है। अभी अभी हम जस्ट डिस्कस कर रहे थे कि वन माइनस का cos theta upon theta square वो वन बाई टू के बराबर होता है ना, जब आपका ऊपर भी थीटा हो और नीचे भी क्या होना चाहिए, थीटा होना चाहिए। तो यहाँ पे सॉरी नीचे होना चाहिए थीटा स्क्वायर। तो हमने यहाँ पे क्या किया, इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करने के हिसाब से हमने x minus one by beta का होल होल स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। उससे क्या फ़ायदा हुआ, अच्छा इसकी पूरी पावर होल होल पावर कितनी वन बाई टू है ना। इससे क्या फ़ायदा हुआ कि ये जो अब ये ये जो पिक्चर है ना अभी क्लियर हो गई यार, ये ऐसे मिलके ये ये तो हो जाएगा आपका कितना, देखो वन माइनस का कोस थीटा अपॉन में थीटा स्क्वायर है, तो ये तो हो जाएगा आपका वन बाई टू और यहाँ से आ जाएगा वन बाई टू और टू अल्फा स्क्वायर ऑलरेडी है, और अगर एक्स वन बाई अल्फा को जाएगा तो ये आ जाएगा one by alpha minus one by beta का होल स्क्वायर।
की पावर वन बाई टू है ना। अब देखिए बेटा है ना, यहाँ पे स्क्वायर से और रूट है ना, अब हटाना है अपने को, है ना, अपने को हटाना है तो यहाँ पे देखो कितना जाएगा, ये टू का स्क्वायर है, अल्फा का स्क्वायर है, तो वन बाई टू अल्फा, और यहाँ पे इसका रूट आएगा तो मोड आएगा, वन बाई अल्फा माइनस का वन बाई बीटा मोड में आएगा। अब यार अल्फा अगर ग्रेटर देन वन बीटा है तो one by alpha less than होगा वन बाई बीटा के, तो मोड अगर हम लगाएंगे ना तो मोड को सोल्व करने के लिए हम वन बाई बीटा को आगे लिख लेंगे ताकि ऑटोमेटिकली पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये आंसर आएगा इसका। अब क्या ये और ये कंपेयर कर सकते हैं अपन, तो के की जो वैल्यू आएगी ना वो टू अल्फा के बराबर आ जाएगी। तीसरा ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा भाई, है ना, तीसरा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ठीक है बेटा, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर limit x tending to zero forty eight x की पावर फोर्टी एट अपॉन एक्स के पावर फोर, इंटीग्रेशन है जीरो से x t cube upon t की power six plus one d t is equal to. अब आपको पता है कि एक बार इसको इंडिटरमिनेट फॉर्म चेक कर रहे हैं तो क्वेश्चन कुछ ऐसा है। अब अगर x जीरो को जाएगा ना तो ये इंटीग्रल हो जाएगा जीरो से जीरो, तो आंसर कितना हो जाएगा जीरो, और ये भी जीरो, तो जीरो बाई जीरो की फॉर्म है, इंडिटरमिनेट फॉर्म है। इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे ना, एलोपिटल लगा देंगे यहाँ पे ना। अब देखो एलोपिटल का बहुत यूज मानते हैं, पर हम देख सकते हैं अभी हम फिलहाल क्वेश्चन में हमने एलोपिटल नहीं लगाया है। अब पहला ऑप्शन बन रहा है एलोपिटल लगाने का, जो खुद ही कहेगा कि एलोपिटल लगेगा भाई, है ना। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे लेबनिज से, तो आ जाएगा देखो forty eight limit x tending to zero, individual differentiation करते हैं ना, पहले ऊपर का करेंगे तो देखो x का तो हो जाएगा वन और x को रख देंगे इसके अंदर, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स क्यूब अपॉन में x की पावर सिक्स प्लस का वन माइनस फिर जीरो का तो जीरो हो ही जाएगा, है ना, अपॉन में अपॉन में x की पावर फोर का करेंगे तो आ जाएगा फोर एक्स क्यूब, और एक्स क्यूब से एक्स क्यूब चला गया। अब x अगर जीरो को जाएगा ना तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है ना, ठीक है, कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो आंसर आएगा फोर्टी एट अपॉन में फोर, जिसको हम देखेंगे यहाँ पे तो ट्वेल्व आंसर आएगा ना, ट्वेल्व बारह आंसर आएगा इसका, है ना भाई। जीरो को अगर जाएगा तो ये तो वन को जा रहा है ना, तो आपकी लिमिट वैसे सोल्व हो गई है ना, तो कितना जाएगा इसका आंसर, ट्वेल्व आ जाएगा भाई। ठीक है, तो आई होप क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, सारे क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। uh, देख सकते हो आप लिमिट का जो लिमिट जो चैप्टर है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, उसमें कुछ ही मेथड्स है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आ, आपको ज़्यादा गहराई में जाना है, जैसे कि एक्सपेंशन हो गया, एक्सपेंशन पे आप ज़्यादा फोकस कर सकते हो, स्टैंडर्ड लिमिट हो गया, बाकी एलोपिटल वगैरह में तो आपको पता है डिफ्रेंशिएशन करना होता है ये, तो इन चीज़ों में कुछ याद करने का है तो वो आपको दो चीज़ें हैं ना, एक तो आपको इंडिटरमिनेट फॉर्म पता होनी चाहिए और दूसरा अगर आपको सही मेथड का ये पता होना, ज्ञान होना चाहिए कि भाई हम यहाँ पर इस क्वेश्चन में कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे। क्लियर है बेटा?
चलिए इसी के साथ बहुत आ, आज के लिए बहुत है, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। All the best, thank you.